Hello students, welcome to my YouTube channel super lawyer. तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Maharashtra Judiciary Exam जो कि 2022 में होने वाला है। इसकी सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन क्या क्या आपको ध्यान में रखना है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा, सिलेबस में थोड़ा बहुत क्या चेंजेस है, क्या क्या आएगा, और बहुत स्टूडेंट्स का डाउट है मराठी लैंग्वेज से रिलेटेड, वो भी हम इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। और जैसा कि मैंने आपको पहले अपनी वीडियोस में बताया है, 2022 में बहुत स्टेट्स में जुडिशरी वैकेंसी आने वाली है, तो जुडिशरी एस्पिरेंट्स के लिए ये बेस्ट ईयर होने वाला है। आई होपफुली कि आप सबका भी कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो जाए। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं, और उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हर स्टेट की जुडिशरी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूंगा और कोई भी लॉ रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है मैं आपको देता रहूँगा। तो चलिए आज Maharashtra Judiciary Exam की डिस्कशन करते हैं। जैसे कि ये सबसे पहले वैकेंसी 63 वो पोस्ट पे आई है, ओनली टोटल पोस्ट 63 है। बात करें तो ऑनलाइन एप्लीकेशन आपकी 24 दिसंबर से स्टार्ट हो चुकी है। ये वीडियो मैंने थोड़ा लेट बनाया है, तो अगर आपने इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन नहीं पता तो आप प्लीज़ ध्यान में रखिए। तो 24 दिसंबर से ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो गई है और 13 जनवरी लास्ट डे है, अप्लाई कर सकते हैं आप इसके लिए। प्रीलिम्स की डेट भी इन्होंने पहले से बता दी है। प्रीलिम्स की डेट है 12 मार्च, मतलब बहुत कम टाइम रह गया है। आप लोग, आप सब प्रिपरेशन अपनी कर चुके होंगे, लेकिन इसका सिलेबस आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। अगर कोई आसपास का स्टेट का एग्ज़ाम देना चाहता है स्टूडेंट्स तो वो अपीयर कर सकता है ईजिली। एग्ज़ाम सेंटर मुंबई, औरंगाबाद और नागपुर, अगर ये तीन जगह पर प्लेसेस पे एग्ज़ाम होगा। आप लोग इसके नियर है या कुछ भी आप अरेंज कर लीजिए आपका, अगर आप एग्ज़ाम देंगे तो। और मेंस एग्ज़ाम है इसका 2 जुलाई को। मेंस एग्ज़ाम भी इसका बहुत जल्दी है, तो ये 2022 में जल्दी जल्दी इस पेपर को हो जाएगा, क्योंकि 2021 में इन्होंने वैसी वैकेंसी नहीं आई थी। तो अब हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं प्रीलिम्स में क्या क्या आएगा। प्रीलिम्स की बात करें, टोटल 100 क्वेश्चंस है, 100 मार्क्स का एग्जाम है और टोटल 120 मिनट्स मीन्स 2 घंटे का पेपर होता है। और मैं आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता देता हूँ। अगर आप लो ग्रेजुएट हैं तो आपका मिनिमम 25, 21 ईयर्स से मैक्सिमम 25 ईयर्स तक आप ये एग्ज़ाम दे सकते हैं। और अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं और आप एडवोकेट बन चुके हैं, आपके पास बार काउंसिल का रजिस्ट्रेशन नंबर है, तो आप मिनिमम 21 से 35 ईयर्स तक दे सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको 3 साल का एक्सपीरियंस होना कंपलसरी रहेगा, मैंडेटरी रहेगा। तो आप लोग देख सकते हैं। और रिजर्वेशन के लिए ये ईयर थोड़े एक्सटेंड किए गए हैं, मतलब बेनिफिट दिया गया है, वो थोड़े लेट तक अपीयर कर सकते हैं।
बात करें प्रीलिम्स में क्या क्या आएगा, प्रीलिम्स का सिलेबस है CrPC, CPC, constitution, limitation, evidence, contract, specific relief act, TPA, IPC, sale of goods act, partnership act, Maharashtra rent control act. आप देख सकते हैं इसमें सारा सिलेबस मैक्सिमम हर स्टेट की जुडिशरी में आता है, बस महाराष्ट्र रेंट कंट्रोल एक्ट थोड़ा अलग है जो आपको स्पेसिफिक तैयारी करनी पड़ेगी, वरना सब सेम है। बात करते हैं मेंस में कौन कौन से सब्जेक्ट्स नहीं आएंगे। जो मैंने प्रीवियस बारह सब्जेक्ट्स बताए थे उनमें से मेंस में लिमिटेशन एक्ट नहीं आएगा, कॉन्स्टिट्यूशन और Maharashtra rent control act mains में नहीं आएगा। और ये बता देता हूँ मेंस का एग्जाम है ये इसका ओनली इंग्लिश और मराठी लैंग्वेज में रहेगा, हिंदी लैंग्वेज में पेपर नहीं आता इसका। मेंस में आप देख सकते हैं मेंस भी दो पेपर होते हैं मेंस में, पेपर वन सिविल लॉ का और पेपर टू क्रिमिनल। सिविल में आप देख सकते हैं CPC, specific relief act, TPA, ICA, SOGA और पार्टनरशिप एक्ट रहेगा। एंड पेपर टू की बात करें क्रिमिनल लॉ में IPC, CrPC, evidence act, SC ST act, protection of civil right act. Essay writing इन्होंने अब ऐड किया है, तो आप एसे राइटिंग पे इस बार ज़्यादा ध्यान देना, क्योंकि अब हर स्टेट की जुडिशरी में एसे राइटिंग लिखना धीरे धीरे मैंडेटरी होता जा रहा है, तो इस पर आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं इसके लिए आपको मराठी में आपकी पढ़ाई होनी कंपलसरी है या नहीं है। बात करूँ तो इसके लिए मराठी लैंग्वेज आपको एग्ज़ाम देने के लिए मैंडेटरी नहीं है, लेकिन अगर आप ये सेलेक्ट हो जाते हैं जुडिशरी में और फाइनल सिलेक्शन हो जाता है तो विद इन सिक्स मंथ्स आपको मराठी लैंग्वेज आपको पढ़नी आनी चाहिए और आपके पास एक सर्टिफिकेट होना चाहिए कि, कि हाँ आपको मराठी लैंग्वेज आती है, तो आप इजीली फिर कर सकते हैं। उसके बाद आप जज बन सकते हैं और वो आपको एग्ज़ाम्स के बाद छः महीने का टाइम मिलेगा, उसमें आप कर सकते हैं मराठी लैंग्वेज के लिए। और इंटरव्यू पचास मार्क्स का होता है, तो इसके बेसिस पर आपका फाइनल रिजल्ट बनेगा। तो all of you, I hope you like this video and please subscribe this channel for more judiciary updates. और कोई भी आपको क्वेरी है किसी रिलेटेड तो मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। Thank you.